तो ही गाईस स्वागत है आपका मेरे चैनल में आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और वीकेंड जो है अपना मना रहे होंगे घर पे और काफी लोग सोचे होंगे कल वीडियो क्यों नहीं आई जूट की दुनिया पे तो देखिए यार मैं भी ना इस पर रेक्शन क्योंकि यह सुधरने वाली तो है नहीं बट लोगों की डिमांड होती है तो चलो यार वीडियो बना दी जाए तो भाई बात कर लेते हैं कल की वीडियो की आपने एक चीज़ नोटिस करियोगी यह अपने भाई की शादी में गई है वो इसके सगे भाई की शादी नहीं थ ठीक है शादी जो थी गुडगावां में थी आई थिंग और किसी होटल में थी जहां पे जितने भी गैस आयो थे उनकी रुकने की भी शैद वहां पे उन्होंने अरेंजमेंट की वी थी यह वहां पे शादी में पोच गी उसी लहेंगे में पसीने एक बात बता गया पहली लहेंगे में इसने पूरी शादी अटेंड कर डाली आप लोगों ने देखा था जहां इसने प्रेंग्नेंसे की वीडियो बनाई थी पूरी शादी में कैमरा गुमा गुमा के दिखा रहे थी अच्छा एक चीज़ सबने नोट करी होगी कि जब यह शादी का वहां पे व्ल अब भाई तुम्हारे हेटर्स को क्या पता कि जिन लोगों को तुम शादी में दिखा रही हो व्लोग में कि उनकी क्या-क्या आइडिया चैनल है या नहीं ना किसी के पास इतना टाइम है कि कोई किसी के पास जाके हेट कमेंट्स करेगा यह सिरफ और सिरफ जूट बोलती ह मुझे लगता है इसके जो यह आए दिन के नाटा कनोटंकिया रहती है ना यह बेफालतू की मतलब वीडियो को एक तरीके से मतलब गंदगी दिखाना अपने चैनल में कीडे वीडे परोसना तो वो लोग भी देखो इसकी वीडियो तो देखते होंगे इसकी मोसी है चाहे म हर पूर पहले तो बोलती है कि मैं मोटी हो गई हूं लोग मुझे ऐसा कमेंट करते हैं मोटा एट प्लैंगे वेट लोग इसकोरे गवाल रहती काई मोह चाइक हाई हूं सब कुछ दिखा रही थी जैसे इसने थो पती है भगान जाने भाई मतलब कभी इसने खाने भगवान खाया भी है नहीं इतने बुरे तरीके से उसे खाने तूट पड़ेगी जैसे जनम जनम की बुकियो अब इसकी जो यह भी था इसमें इसकी मम्मी को देखा होगा आप लोगों ने वैसे तो इसकी मम्मी घर पे इतनी गंदी बन के रहते हैं कि लोग दुझा भर के कमेंट्स करके जाते हैं कि बालों का घोसला बना रखा है two तो एक चीज तो देखो यहां से कंफर्म होगे कि इसकी ममी ना खुद गंदा रहना नहीं चाहती उसको भी मतलब अच्छा भनना ढंग से रहना जो है पसंद है लेकिन शायद मुझे ये लगता है कि ये अपनी वीडियो जो नेगेटिव वीडियो बनाती है ना हमेशा इसकी वीडियो में नेगेटिविटी रहती है दिखाना ये ही पसंद करती क्योंकि इसको पता है इसी वज़े से मेरे व्यूज आते तो ये अपनी मम्मे को इसने गंदे तरी से मतलव पता निसका बदबू miraculous जारी नbourne दोई वहां से इसको फारो से निकल राष्टे में दिखा रही है छाना गरा लिया है फिर यह आई जबना को कि आ ले के सीधा पहुकि मंझी में जैसा कि ये पहले भी करती में पहां हम करा है और से दीदी ने कराए पराठे पैक क्योंकि घर का खाना तो बनता नहीं आपको पता ये कितनी काम चौर है और दूसरी बात ये काम चौर तो छोड़ो मतलब बनाना भी नहीं आता कि भाई भूख कितनी लगी है अब बच्चे को मापापको मैं क्या खिलाओं तो इससे अच्छा है कि घर में एक ही चमघ पड़ी है अरे कितनी जूठी है तो एसे हाथ से खालूंगी और इतने तरीके से मतलब बच्चे को ईसक उपर तरस आ ग्या सोचो बच्चा स्कूल जाता ऊसको मैंनर सिकाए जाते होंगे critically तो उसने जो मैं में आपको spoon से खिला देता हूं ये लो मैं आपकी ही aise kream को अपनी श्रुण से ख्याँ हूं आप बत्यों घ्डब में बच्चे के उपर क्या सर पड़ता होगा आज तो बच्चा चलो भी करह भी है कि मेरी मातों खाती नहीं से गंदे अपने अपने गंदे सबसे पहले एक जो टीचर होता है बच्चे के लिए उसकी माँ होती है तो वह वैसा ही करेगा आने वाले टाइम में जिस तरीके की हरकते यह करती है प्यार ब्यार यह डांस करना घर में जो है मतलब बेफालतू की अपना कैमरा लगा के कोई हस्बंड के नाम पे कोई चीटी भी नहीं कोई चीटा भी नहीं है ना देफालतू के एक्टिंग करना निकल जा मेरे घर से और कल फीर इसने जो है आज की वीडियो में यही सब काम करा बार अपना ट्राइपोड लगा दिया वहां पे अपना फिर एक्टिंग करनी शुरू हो गई आमज जाना यहां पर आम बाड़ के वह लोग देख रहे होते हैं लेकिन बस इसी को शरम नहीं आती कि मैं यह क्या कर रही हूं फिर इसने एक्स्क्यूस दिया अरे अब लोग प्रूफ मांगते हैं मैं क्या करूँ देखो आप लोग दिखा अपने हस्बेंड को लेकिन वह आना नहीं चाहते तक जूठा कंटेंट निकाले जैसा कि तू निकालती है और एक चीज देखो शादी का जो इसने व्लोग बनाया वहाँ पे उसने ये पागलपन वाली हरकते नहीं करी है ना जैसा ये घर आते ही मतलब इसको जैसे न कुल जैसे दोरा उठिया हो कि दुबारा हस्बेंड हस्ब अपना एक नॉर्मल सा व्लोग बनाया और देखो व्यूज तो उसके भी आये ना यार ऐसा थोड़ी की व्यूज नहीं आये तुने अगर ढंका एक नॉर्मल कंटेंट दिखा दिया उसमें हस्बेंड फस्बेंड ये फालतू के बकवास नहीं करी चोचले बाजी तो उसके कि तरे व्यूज नहीं आए व्यूज आए तो तूसी चीज़ को देखे ऐसी कंटेंट क्यों नहीं बनाती है क्यों नहीं बनाती मेरा तो सबसे बड़ा कोश्चन यहीं है इस ओरत से मतलब दिमाग में क्या हस्बैंड नाम का इस ऐसा फितूर भर गया है कि भाई वू निकल कि आपको पोड़कास्ट पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें शियर करें और बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कूल ना भूलें तो बबाई मैं मिलते हूं आप से एक न्यूव पोड़कास्ट में सब तक के लिए बाई